शेर में चोरी की वारदतें लगातार जारी हैं। लगबग 40,000 की नगदियों और महंगे बैट सहीत लगबग 1,000,000 रुपे के खेल सामानों पर हास साफ कर दिया। वारदत जिस तरह से अंजाम दी गई उससे लगता है कि वारदत में कोई बच्चा भी शामिल है। मुई लगातार हो रही चोरियों पर व्यापारियों ना आकरोज यताते हुए बताया कि शनिवार को एक व्यापारी की महंगी बाइक चोरी हुई थी। अब व्यापारियों ने पुलिस गश्ट पर सवाल उठाते हुए काहा कि ऐसे कैसे शेहर स्मार्ट बन पाएगा। व्यापारियों ने इस्तिति नहीं सुधरने पर आंदोलंगी चितावनी भी दी है। मारबल की पट्टी टूटी थी, यहां से शटर थोड़ा खुला वाता, कोई बच्चा 10-12 साल का अंदा गुशा, उसने दोनों गल्ले तोड़े, उसमें रखे पैसे लेके गया, गल्ला साफ कर दिया, 40-45 रुपे थे, और माल भी गया हुआ, माल का अक्रान कर रहे है, माल चोरी हुआ है, 80-90 जार पेका, वो भी गया, करकेट बैट हुए है, और दूसरे स्पोर्स का इटम, महिंगा आइटम, वो काया हुआ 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 है, बहुत बड़ा टार्गेट कर रहा है, यहां तो कोई बहुत बड़ा गिरो अजमेर में सकरी है, पिछले दो साल में इस सकरी का जरिया बनाना शुरू कर दिया है, पिछले कुछ समय से रेल गाड़ी में अफीम, चरस और शराब की तसकरी यकायक बढ़ गई है, वहीं जी आरपी ने भी रेलों में हो रही तसकरी पर लगाम लगाने के लिए अभियान चला रखा है, जिसके चलते रोजारा किसी कर लाई गई नशे की खेब बरामद हो रही है, रेवार को दिल्ली एमदावाद मेल में एक कोच से अवेज अंग्रेजी शराब की चौरासी बुतले बरामद की गई, जब जी आरपी पुलिस कोच में तलाशी लेने पहुंची तो तसकर मौका देखकर फरार हो गया, जी आ हमारी टीम ने जाके साहब मारा, तो आदमी साहिद बावर्दी पुलिस को देखके पहले ही खिस गया, आज पार तलाश किया नहीं मिला तो उसके सीट के नीचे चार बैग मिले हैं, इसमें कुल 14 शी अंग्रेजी सराब की बोतने भरी हुई है, जो हर्याना मेड है, टीटी किते हुई है, टीटी अंग्रेजी को स radically